Bihar board का बहुत ही खतरनाक फैसला, इंटर मैट्रिक परीक्षार्थी को लेना होगा वैक्सीन, नहीं तो हो जाएंगे परीक्षा से बाहर। जी हां, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, चाहे आप गर्ल्स हैं या बॉयज हैं, आप सभी को वैक्सीनेशन अनिवार्य कर दिया गया है। इंटर मैट्रिक परीक्षा में वैसे ही छात्र शामिल होंगे जिन्होंने वैक्सीन लिया होगा। अगर आपने वैक्सीन नहीं लिया होगा तो आपको एंट्री नहीं दी जाएगी, आपको गेट से भी लौटा दिया जाएगा। यानी Bihar Board का बड़ा फैसला किया गया है और डेट फिक्स कर दिया गया है कि आपको कब तक वैक्सीन लेना है। ताकि जानते हैं कि वैक्सीनेशन आपको कहां से लेना है और कब तक डेट आपका है, और उसके साथ ही आपके पास वैक्सीन का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए जो कि आपको एंट्री के समय आपसे मांगा जाएगा। तो बिल्कुल ध्यान से पूरी वीडियो देखिए, सिर्फ वैक्सीन ही नहीं लेना है, वैक्सीन का सर्टिफिकेट भी हर छात्र और छात्राओं के पास होनी चाहिए। तो बिल्कुल ध्यान से देखिए कब तक आपका डेट है और कैसे आपको वैक्सीनेशन करवाने का फैसला यहाँ पे लिया गया है। ये सभी डीएम को निर्देश दे दिया गया है कि मैट्रिक इंटर के सभी परीक्षार्थी को 26 जनवरी तक लगाना होगा टीका, नहीं तो परीक्षा से हो जाएंगे बाहर। यानी 26 जनवरी तक आपको टीका हर हाल में लगवा लेना है, वैक्सीनेशन कोरोना का लगवा लेना है, नहीं तो आप नहीं दे पाएंगे परीक्षा। साफ साफ यहाँ पे कह दिया है करो शब्दों में। देख सकते हैं कोरोना की केसेज जो है वो बढ़ती हुई है, इसीलिए ऐसा फैसला लिया गया है। राज्य में अगले महीने से शुरू हो रहे मैट्रिक इंटर की बोर्ड परीक्षा में शामिल होने वाले सभी किशोरों का टीकाकरण छब्बीस जनवरी से पहले पूरा कराने का लक्ष्य स्वास्थ्य विभाग ने रखा है। यानी देख सकते हैं कि यहाँ पे दोनों को मिला दिया जाए मैट्रिक इंटर को, तो करीब 25 से 30 लाख छात्र जो है शामिल होंगे और 26 जनवरी को सभी 30 लाख छात्र छात्राओं को वैक्सीनेशन ले लेना है। अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत इसके लिए सभी जिलों के जिलाधिकारी सिविल सर्जन को पत्र लिखकर योजना बनाने के लिए कहा है। उन्होंने पत्र में कहा है, राज्य के 15 से 18 साल के किशोर एवं किशोरियों को कोविड संक्रमण से बचाव के लिए टीकाकरण कराया जा रहा है। 26 जनवरी से पहले आपको सभी हाल में टीका लगवा लेना है, चाहे आप मैट्रिक स्टूडेंट हैं या इंटर के स्टूडेंट हैं। साथ ही साथ एक और बड़ा फैसला किया गया है कि यहाँ पे देखिए 15 जनवरी की ही लेटेस्ट अपडेट यहाँ पे दी गई है कि आप लोग की क्लासेस जो है दूरदर्शन पे चलेगी। दूरदर्शन पे क्लासेस सभी को चलाया जाएगा। 17 से दूरदर्शन पे लगेगी सरकारी स्कूल के 6 से 12 तक की क्लासेज, यानी आप क्लास 6 से क्लास 12 की फ्री पढ़ाई आप पढ़ सकते हैं डीडी Bihar चैनल पे। डीडी Bihar पे होगी पढ़ाई, आप डीडी Bihar डाउनलोड कर कर उस पर पढ़ाई कर सकते हैं। कोरोना की तीसरी लहर के कारण बंद सरकारी स्कूलों के कक्षा सिक्स से ट्वेल्थ तक के बच्चों की पढ़ाई बाधित न हो, इसके लिए 17 जनवरी से दूरदर्शन पे क्लास चलेगी। यानी आप ट्वेल्थ के क्लास हैं, ट्वेल्थ का क्लास लेना है तो आपको 11 से 12 बजे तक इस अवधि में पढ़ाई कराया जाएगा और पूरा एनसीईआरटी को पूरा कराया जाएगा। शुक्रवार को बैठक में यहाँ पे फैसला ले लिया गया है, क्योंकि बिना वैक्सीन के आपका Admit Card भी मान्य नहीं होगा। अगर आप Admit Card आपके पास है, अगर आपने वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट नहीं रखा है तो आपका Admit Card मान्य नहीं होगा। यानी आपको Admit Card के साथ साथ एग्जामिनेशन सेंटर में अपना वैक्सीनेशन प्रमाण पत्र भी लेकर जाना होगा, यानी आपने वैक्सीन लिया है उसका प्रमाण पत्र आपको लेकर जाना होगा, प्रिंट आउट आपको निकलवाना होगा। ठीक है, अगर Admit Card डाउनलोड करने के लिए आपको कहाँ जाना है, Admit Card आप एसकेटी एग्जाम पे जाकर डाउनलोड कर पाएंगे, जहां से आप सभी छात्रों का Admit Card यहां पे डाउनलोड कर सकते हैं, इंटर मैट्रिक दोनों का। अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो मैट्रिक इंटर दोनों का लिंक यहाँ पे एक्टिव है, यहाँ पे टेंथ का है और यहाँ पे ट्वेल्थ का है। और आप जो भी स्टूडेंट हैं इंटर के वो इंटर पे जाके डाउनलोड करेंगे और जो मैट्रिक के हैं वो मैट्रिक पे जाके डाउनलोड करेंगे, क्योंकि Bihar Board का कड़ा फैसला अब इंटर के एडमिट का साथ साथ आपको यहाँ पे सभी तरह के प्रमाण पत्र यानी कि आपको वैक्सीनेशन का प्रमाण पत्र भी अनिवार्य कर दिया गया है। सर्वर वन पे जाकर आप जो है Admit Card डाउनलोड कर पाएंगे। तो यहाँ पे जान लीजिए आप लोग, Bihar Board का अंतिम समय में लिया गया फैसला बहुत खतरनाक है, क्योंकि अंतिम समय में छात्र जो है परीक्षा की तैयारी करे या वैक्सीनेशन में लंबे कतारों में जाकर लाइन लगे, यानी कि अब परीक्षा में कुछ दिन बाकी रह गया है और सभी को वैक्सीनेशन के लिए बोला गया है। छात्र पहले से ही परीक्षा की तैयारी में परेशान हैं, अब उन्हें 26 जनवरी तक वैक्सीन लेना होगा, यानी अगर आप वैक्सीन नहीं लिए तो परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे। Bihar Board का फैसला है तो मानना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। तो बिल्कुल वैक्सीनेशन करवा लें, थोड़ी सी भी कोताही ना बरतें, नहीं तो आपका एक से दो साल की मेहनत बेकार हो सकती है और आप परीक्षा से बाहर हो जाएंगे। बने रहे इस चैनल पे, Bihar Board की हर लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं कि Bihar Board ने जो वैक्सीन का योजना किया है वो क्या सही है या गलत है। ठीक है, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि सभी छात्रों को ये जानकारी पहुंच सके कि वैक्सीन 26 जनवरी तक ले लेना है, नहीं तो बोर्ड परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे आप।